में क्या है, sec to the power four theta minus sec square theta equal to क्या थ्री है। Then the value of a tan to the power four theta plus tan square theta is what. देखिए जब भी आपको टेन और सेक का ऐसा रिलेशन मिले तो इसका आंसर क्या होगा, सिंपली थ्री होगा, ठीक है ना। जो आपका sec to the power four theta minus sec to the power sec square theta equal to three है, तो tan to the power four theta plus tan to the power square theta equal to क्या होगा, वही सेम आंसर होगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या होगा, थ्री होगा। अब कैसे होगा ये देख लीजिए, ठीक है ना। तो सबसे पहले इसमें क्या दिया है, इसमें इसमें दिया है क्या sec to the power four theta minus क्या दिया है, सेक स्क्वायर थीटा दिया है, इक्वल टू कितना दिया है, थ्री दिया है, ठीक है, थ्री दिया है। यहाँ से कॉमन लीजिए क्या, सेक स्क्वायर थीटा कॉमन ले लीजिए, तो सेक स्क्वायर थीटा कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा आपका, सेक स्क्वायर थीटा माइनस क्या होगा, वन होगा, ठीक है ना, इक्वल टू क्या होगा, थ्री होगा। अब देखिए sec square theta minus one equal to क्या होता है, ये क्या होता है आपका टेन स्क्वायर थीटा होता है, क्या होता है, टेन स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। तो क्या आ गया, टेन स्क्वायर थीटा आ गया, और ये क्या आ गया आपका सेक स्क्वायर थीटा आ गया, आ गया सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है, इक्वल टू क्या है, थ्री है, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए, सेक स्क्वायर थीटा को और क्या लिख सकते हैं, सेक स्क्वायर थीटा क्या लिख सकते हैं, one plus tan square theta लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या जाएगा आपका, इंटू क्या हो जाएगा आपका, इंटू क्या हो जाएगा आपका, एक मिनट को ना, इंटू क्या हो जाएगा आपका, टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ क्या आ जाएगा आपका, टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। जब इसका इंटू अंदर करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा, tan to the power four square, tan to the power four theta plus क्या हो जाएगा आपका, टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है ना, इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, थ्री, ठीक है ना। तो आपका वही सेम का सेम आ गया, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर भी क्या होगा, थ्री ही होगा। ओके दोस्तों, एक बार वीडियो फिर से देखिएगा, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा।